Hello anime lovers, आज हम kingdom of ruin के episode one को एक्सप्लेन करने वाले हैं। video शुरू करने से पहले अगर तुम इस चैनल पे नए हो तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लो। चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के हम शुरू करते हैं हमारे video को। कहानी की शुरुआत में हम जान पाते हैं जो गॉड है उन्होंने इस दुनिया को बनाया। उन्होंने पहले ह्यूमैनिटी को बनाया, उसके बाद विचेस को बनाया। और जो गॉड है उन्होंने अपनी पावर विचेस के साथ शेयर की और उनसे कहा जो ह्यूमैनिटी है बहुत ही कमज़ोर है, तो विचेस को ये जिम्मेदारी मिलती है कि वो ह्यूमंस को प्रोटेक्ट करे और उनको गाइड करे फ्रेंडशिप के नाम पे। तभी हम देख पाते हैं जो विचेस थे वो इस बात से मान गए और गॉड की बात मान के ह्यूमैनिटी की हमेशा मदद की। लेकिन हम देख पाते हैं जो समय है वो वो बदला और जो ह्यूमंस थे वो इवॉल्व हुए, उन्होंने अपनी नॉलेज को बढ़ाया और ऐसे ही करके जो ह्यूमंस है वो इंडिपेंडेंट बने। और उसके बाद शुरू हुआ विचेस का हंट। हम देख पाते हैं काफ़ी सारे विचेस जो ह्यूमंस के द्वारा मारे जा रहे होते हैं और जो ह्यूमंस है वो कह रहे होते हैं अब हम कमज़ोर नहीं, अब हम जिंदा रह सकते अपने खुद के बल पे। तभी दूसरे ही सीन में हम देख पाते हैं हमारे इस एनिमे के प्रोटैगनिस्ट को, अदोनस को, जो अपने मास्टर क्लोई से कह रहा है क्या तुम सुन पा रहे हो मास्टर, हमें वैसे भी जाना है तो मैप सही से पकड़ो। तभी हम देख पाते हैं जो उसका मास्टर था वो मैप में देख नहीं पा रहा सही से कहाँ पे उसको जाना है। तभी हम देख पाते हैं जो हमारा प्रोटैगनिस्ट है अपने मोबाइल फ़ोन से उसे दिखाता है, ये देखो मैंने जो बनाया है इसकी मदद से हम जा सकते हैं और इस डिवाइस को गवर्नमेंट भी ट्रैक नहीं कर सकते। तभी हम देख पाते हैं जो उसका मास्टर क्लोई था उससे कह रहा होता है तुम चुप क्यों नहीं रहते, मैं अपना काम कर रहा हूँ, देख नहीं पा रहे। तभी हम देख पाते हैं जो हमारा प्रोटैगनिस्ट वो सीरियस होकर कहने लगता है क्या हमें ऐसे ही भागते रहना होगा क्लोई, हम कभी भी क्या आराम से नहीं रह सकते, अगर ह्यूमंस ना होते तो हम बहुत ही अच्छे से रह पाते। लेकिन हम देख पाते हैं जो इस बात को सुनने के बाद जो उसका मास्टर क्लोई था वो कह रहा होता है मैंने तुम्हें ऐसी टीचिंग तो नहीं दी जिसकी मदद से तुम ऐसे बनो, तुम्हारा जो एटीट्यूड है ह्यूमंस के प्रति उनको तुम्हें बदलना होगा। तभी हम देख पाते हैं वो दोनों मजाक करने लगते हैं। लेकिन हम देख पाते हैं जो हमारा प्रोटैगनिस्ट है वो कह रहा होता है मैं अपने मैजिक की मदद से जितने भी ह्यूमंस है उनको ख़त्म कर दूंगा, जिसकी मदद से हम तब रह पाएंगे आराम से। लेकिन हम देख पाते हैं उसका मास्टर इस बात से नहीं मानता। तभी हम देख पाते हैं उनकी तरफ एक मिलिट्री के कुछ ऑफिसर बढ़ रहे होते अपने हाईटेक कार्स में। लेकिन हम देख पाते हैं ये जो चीज़ उसका मास्टर क्लोई देख लेता है हमारे प्रोटैगनिस्ट का। तभी हम देख पाते हैं जो क्लोई था अपने आइस मैजिक ओलियोट की मदद से उन लोगों पर हमला कर देता है, उनको फ्रीज कर देता है। लेकिन हम देख पाते हैं जो ह्यूमन किंगडम का जो एम्पेरर था, एम्पायर का, वो अपने सोल्जर से कह रहा होता है उस विचेस क्लोई को हमें पकड़ना ही होगा किसी भी हाल में, तो उसको पकड़ के मेरे पास लेके आओ वरना तुम मारे जाओगे। तभी हम देख पाते हैं जो उसका ऑफिसर था एम्पेरर का, वो कह रहा होता है अगली बार ऐसा ही होगा your majesty, मैं उसको ज़रूर पकड़ के लाऊंगा जो आइस विच है क्लोई। दूसरे सीन में हम देख पाते हैं जो हमारा प्रोटैगनिस्ट है वो, वो अपने मास्टर क्लोई से कह रहा है तुमने मुझे मैजिक इस्तेमाल करने क्यों नहीं दिया, मैं अभी तो सीख रहा हूँ ना, मैं अगर अपनी मैजिक को इस्तेमाल करता मैं उनको भी रोक सकता था, लेकिन तुमने मुझे ऐसा करने नहीं दिया। लेकिन जब हम देख पाते हैं जो उसका मास्टर क्लोई था उससे कह रहा होता है तुम अभी भी इनएक्सपीरियंस हो, तुम्हारे पास इतनी भी एक्सपीरियंस नहीं हुआ तुम अपने मैजिक को सही से इस्तेमाल कर पाओ, तो पहले मुझसे सीखो तुम सही से। दोस्तों अगर तुम्हें video अच्छी लग रही है तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करो ऐसे ही video के जल्दी से जल्दी अपडेट पाने के लिए, और कमेंट बॉक्स में जाकर ढेर सारा कमेंट करो दोस्तों, और video को एक लाइक कर दो, और video अच्छी लगे तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना दोस्तों। तभी हम देख पाते हैं जो हमारा प्रोटैगनिस्ट है उसकी बात से बहुत ही बुरा मान जाता है, लेकिन हम देख पाते हैं जो क्लोई थी वो हमारे प्रोटैगनिस्ट अदोनिस को कह रहा होता है तुम इतने दुखी क्यों हो रहे हो, मैं हूं ना, मैं तुम्हें सब सिखा दूंगा, चिंता मत करो। तभी हम देख पाते हैं जो ऑफिसर थे वो फ्रीज हो गए थे, उन्होंने अपना एक डिवाइस को ऑन कर दिया होता है, जिसकी वजह से जो हमारा प्रोटैगनिस्ट और अदोनिस और उसका जो मास्टर क्लोई वो दोनों एक टेलीपोर्टेशन एरे में फंस गए होते हैं और कह रहे होते हैं लगता है हम कहीं पे जा रहे हैं। लेकिन दूसरे ही सीन में हम देख पाते हैं जो ह्यूमन एम्पायर का जो एम्पेरर था वो अपने पीपल के सामने स्पीच दे रहा और कह रहा होता है बरसों पहले हम बहुत ही कमज़ोर थे, हम ह्यूमन, हम विचेस की मदद से ज़िंदा रहते थे, हम उनके ऊपर डिपेंडेंट थे, लेकिन अब समय बदल चुका है, मैं तुम लोगों का एम्पेरर हूँ। मेरे समय में जो ह्यूमन्स है उन्होंने अपनी नॉलेज को एक्सपेंड किया और उन्होंने साइंस की मदद से काफ़ी सारे इन्वेंशन किए, जिसकी मदद से हम आज इतने इवॉल्व हैं और हमारा एवोल्यूशन चलता रहेगा। हमें अब विचेस की कोई ज़रूरत नहीं, हमें उनसे डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, अब हम इंडिपेंडेंट हैं, हमें कोई नहीं रख सकता, हम फ्री है इस दुनिया में और हमें उन विचेस को ख़त्म करना ही होगा। तभी दूसरे हिस्से में हम देख पाते हैं वहीं पे हम जो हमारा प्रोटैगनिस्ट और उसका जो मास्टर क्लोई वहाँ पे आ जाते हैं। हम देख पाते हैं जो हमारा प्रोटैगनिस्ट है बहुत ही डर चुका होता है, लेकिन हम देख पाते हैं जो एम्पेरर था उन दोनों को देख के कह रहा होता है मुझे लगा नहीं था तुम लोग यहाँ पे टेलीपोर्ट हो गए। लेकिन हम देख पाते हैं जो हमारा प्रोटैगनिस्ट है उसके ऊपर हमला करने ही वाला होता है, लेकिन उसको कुछ गार्ड पकड़ लेते हैं। हम देख पाते हैं जो एम्पेरर था वो कह रहा होता है तुम्हारी इतनी हिम्मत, तुम मेरे ऊपर हमला करने के लिए आ रहे हो। लेकिन हम देख पाते हैं जो क्लोई था बहुत ही गुस्से में आ जाता है, क्योंकि जो उसका डिसाइपल अदोनिस था उसे पकड़ लिया गया होता है और कह रहा होता है एम्पेरर से तुम लोगों के ऊपर मैंने कभी भी हमला नहीं किया, हम चुपते रहे, लेकिन आज तुमने मेरे डिसाइपल के ऊपर हमला किया, मैं तुम्हें कभी माफ़ नहीं करूँगा। लेकिन हम देख पाते हैं वो जैसे ही अपना मैजिक को स्टार्ट करता है, हम देख पाते हैं जो उसका मैजिक था वो पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय हो जाता है। हम देख पाते हैं कोई कोई भी मैजिक इस्तेमाल नहीं कर पाता। लेकिन हम देख पाते हैं जितने पीपल थे इस बात को देख के खुश हो रहे होते हैं। लेकिन हमारा जो एम्पायर था ह्यूमन साइड का, वो कह रहा होता है मुझे लगा था तुम मैजिक इस्तेमाल करोगे, इसीलिए मैंने पहले से ही जो मैजिक नलीफाई मैकेनिज्म है उसको इंस्टॉल कर दिया था, जिसकी मदद से तुम कोई भी मैजिक इस्तेमाल नहीं कर सकते। ये है हमारा नॉलेज जिसकी मदद से हम तुम्हें ख़त्म कर देंगे। लेकिन हम देख पाते हैं उसके पास तभी एम्परर आ जाता है और कहता है अब तुम्हें मरने का वक्त आ चुका है। हम देख पाते हैं जितने भी ह्यूमन साइड के पीपल थे वो कह रहे होते अब इसे मार दो मार दो कह रहे होते। हम देख पाते हैं जो क्लोई थी वो एम्परर के सामने झुक जाता और कहता है जो मेरा डिसाइपल है उसको मैंने बचपन में ही चुरा लिया था मेरे लिए काम करने के लिए, मैंने उसे बहुत ही, ही बुरी तरीके से ट्रीट किया, मैंने उसे एक स्लेव की तरह रखा, प्लीज़ तुम उसे छोड़ दो, मुझे मार दो, इसमें उसकी कोई भी गलती नहीं है, वो ऐसे भी विच नहीं है, वो एक ह्यूमन चाइल्ड है, तो तुम उसे मार नहीं सकते, तुम मुझे मार दो और उसे छोड़ दो। हम देख पाते जो एम्पेरर है उसकी बात मान लेता है और उसकी तरफ अपनी जो गन है वो टांग देता है और कहता है अब तुम्हारा मरने का वक्त आ चुका है। लेकिन हम देख पाते हैं मरने से पहले जो क्लोई थी वो स्माइल करती है, अदोनिस से कहती है मुझे इस बात की खुशी है मैं तुमसे मिला अदोनिस, मेरे लिए वो पल बहुत ही खास थे। तभी हम देख पाते जो एम्पायर है अपना जो बुलेट है वो चला देता है, जिसकी वजह से हम देख पाते हैं जो क्लोई थी वो मर जाती है। देखने के बाद जो अदोनिस था बहुत ही रेज में आ जाता है और कहता है मैं तुम लोगों को नहीं छोड़ूंगा, जो ह्यूमैनिटी है मैं उसे ख़त्म कर दूंगा। तभी हम देख पाते हैं जितने भी पीपल थे वो खुश हो रहे होते और कह रहे होते हैं अच्छा हुआ ये मर गया। तभी हम देख पाते हैं जो एम्पेरर है वो अदोनिस का जो मास्टर था क्लोई, उसका जो हेड था उसे अपने हाथ में पकड़ता है और कहता है इसी तरह हम सारे विच को इस दुनिया से ख़त्म कर देंगे। तो इस सीन में हम देख पाते हैं काफ़ी सारे विचेस को एक जेल में बंद करके रखा गया होता है और दो विच लड़ रहे होते हैं एक ब्रेड के लिए। तभी उन दोनों के पास एक विच आती है और कहते हैं तुम लोग चाहो तो मेरा ब्रेड ले सकते हो, और हम देख पाते हैं वो दोनों विच उसका ब्रेड लेकर वहाँ से चले जाते हैं। तभी हम देख पाते हैं जो विच था दोरोका जिसने अपनी ब्रेड दी थी उसके पास उसका फ्रेंड आना आता है और उसे कहता है तुम क्या कर रहे हो, हमारे पास खाने के लिए पहले से ही कोई ब्रेड नहीं है। अभी हम देख पाते हैं उन दोनों के पास जो जेल का जेलर है वो आता है और कहता है तुम लोगों में से दो सौ अठारह किसका नंबर है, वो हमारे साथ चलो। हम देख पाते हैं जो दोरोका का फ्रेंड आना था उसका नंबर था, लेकिन हम देख पाते हैं जो दोरोका था वो चला जाता है उसके बदले। हम देख पाते हैं जो जेल का जेलर उसको एक आदमी के पास लाता है और वो आदमी दोरोका से कहता है तुम्हें एक लड़के को खुश करना है। तभी हम देख पाते हैं दोरोका इस बात को सुनते ही वहाँ से भाग जाता है उसका मोबाइल लेके, जिसमें सारे जेल का कमांड होता है, और उस मोबाइल से दोरोका अपने फ्रेंड को रिलीज़ करने के लिए ऑर्डर देता है। लेकिन जो उसका अथॉरिटी उस मोबाइल के ऊपर नहीं है, इसीलिए अनलॉक नहीं होता। लेकिन हम देख पाते हैं जो दोरोका किसी भी करके उस मोबाइल में से जो अथॉरिटी है वो ले लेता है और अपने फ्रेंड को आज़ाद कर देता है, जिसकी वजह से जितने भी जेल के कमरे थे वो खुल जाते हैं और जितने भी उनके अंदर विचेस थे वो बाहर निकल जाते हैं, जिसकी वजह से एक केवस मच जाता है, जिसकी वजह से दोरोका वहाँ से भाग जाता है, एक रूम में आ जाता है। लेकिन हम देख पाते हैं उसके पीछे पीछे काफ़ी सारे गार्ड्स आ जाते हैं। लेकिन हम देख पाते हैं दोरोका जिस रूम में आया होता है वहाँ पे एक कॉफिन होता है। तभी हम देख पाते हैं जो गार्ड आए होते हैं वो कह रहे होते हैं ये क्या हो रहा है, हम बड़ी मुश्किल में पड़ चुके हैं। इसी के साथ जो हमारा एपिसोड है वो भी ख़त्म होता है। दोस्तों दोस्तों अगर तुम्हें video अच्छी लग रही है तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करो ऐसे ही video का जल्दी से जल्दी अपडेट पाने के लिए, और कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करो ढेर सारा, और video अच्छी लगा तो video को एक लाइक कर देना और कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करना दोस्तों।